Hello and good morning everyone. आज के इस लेक्चर में हम सॉलिड स्टेट फिजिक्स को ही कंटिन्यू रखेंगे और आज का हमारा जो टॉपिक है वो Wiedemann Franz law के ऊपर रहने वाला है। और ये जो टॉपिक है वो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये काफ़ी टाइम एग्जाम में सिक्स मार्क्स के अंदर पूछ लिया जाता है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट करने से पहले हम थोड़ा सा बात करेंगे पहले वाले लेक्चर्स के ऊपर, जहाँ पे हमने कंडक्टिविटी के बारे में पढ़ा था। और कंडक्टिविटी भी बेसिकली दो टाइप की, एक इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी के बारे में पढ़ा, दूसरा हमने थर्मल कंडक्टिविटी के बारे में पढ़ा। तो इन दोनों के ऊपर थोड़ा सा बात करते हैं क्योंकि इन दोनों के बगैर हम Wiedemann Franz law को ड्राइव भी नहीं कर सकते और इसको समझ भी नहीं सकते। तो एक बार थोड़ा सा बात कर लेते हैं पहले वाले लेक्चर्स पे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे थर्मल कंडक्टिविटी के ऊपर। तो थर्मल कंडक्टिविटी में हमने पढ़ा था कि वहाँ पे हम एक मेटल की रोड लेते हैं। सपोज that मान लिया अपने पास ये एक मेटल की रोड है, इस मेटल की रोड का ये वाला जो एंड है इसको हमने हीटअप करना स्टार्ट कर दिया। तो हम थोड़ी देर बाद देखेंगे ये जो दूसरा एंड है वो भी हीटअप होना क्या स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, अब हमें ये भी पता है कि यहाँ पे जो हीट है, हीट का फ्लो हायर टेम्परेचर से लोअर टेम्परेचर के ऊपर आता है। अब क्वेश्चन ये है कि यहाँ पे हीट का फ्लो हुआ किसके कारण से, मतलब हीट का कैरियर कौन है, यहाँ पे हीट को यहाँ से यहाँ तक लेके कौन गया। ठीक है, तो हीट का जो कैरियर है बेसिकली दो कैरियर होते हैं अपने पास हीट के, एक तो फोनोन होता है, दूसरा इलेक्ट्रॉन होता है। अब वो डिपेंड करता है कि अपने पास मटेरियल कौन सा है। ठीक है, मटेरियल के ऊपर डिपेंड करेगा कि उसमें फोनोन ज़्यादा होंगे या इलेक्ट्रॉन ज़्यादा होंगे। अगर मैं बात करूं इंसुलेटर की, तो इंसुलेटर के अंदर फोनोन का कंट्रीब्यूशन ज़्यादा होता है हीट को फ्लो करवाने में। और अगर मैं बात करता हूं मेटल्स की, तो मेटल्स में फोनोन और इलेक्ट्रॉन दोनों का कंट्रीब्यूशन होता है, पर इलेक्ट्रॉन का कंट्रीब्यूशन बहुत ज़्यादा होता है और फोनोन का कंट्रीब्यूशन इलेक्ट्रॉन के कंट्रीब्यूशन में बहुत कम होता है। ठीक है, तो हमने ये ऑलरेडी पढ़ लिया था और वहाँ पे हमने थर्मल कंडक्टिविटी का एक मैथमेटिकल रिजल्ट भी निकाला था। उस मैथमेटिकल रिजल्ट का हम यहाँ पे डायरेक्ट यूज करेंगे। और अगर आप ये पहले वाले लेक्चर देखना चाहते हैं इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी और थर्मल कंडक्टिविटी, तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर आप सर्च कर सकते हैं thermal conductivity by constant pagal, तो आपको यूट्यूब के ऊपर भी मिल जाएगा। उसके बाद हमने बात की इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी के ऊपर। तो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी में हमने क्या लिया था, हमने एक मेटल की रोड ली थी। मान लीजिए अपने पास कोई एक मेटेलिक कंडक्टर है या मेटेलिक वायर है, इसको हमने इलेक्ट्रिक फील्ड में प्लेस किया। तो जैसे ही हम इसको इलेक्ट्रिक फील्ड में प्लेस करते हैं तो क्या होता है, इसके अंदर से करंट फ्लो होना स्टार्ट हो जाता है। ठीक है, अब क्वेश्चन ये है कि इसके अंदर करंट का फ्लो क्यों हुआ, इसके अंदर जो करंट को कैरी करके लेके गया वो करंट कैरियर कौन है। तो ये हमने देखा था इलेक्ट्रॉन इसमें करंट कैरियर होता है, यहाँ पे फोनोन का कोई भी कंट्रीब्यूशन नहीं होता है। ठीक है, तो ये और यहाँ पे हमने जो थर्मल कंडक्टिविटी है, थर्मल कंडक्टिविटी का सॉरी जो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी है, इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी का एक रिलेशन भी निकाला था लास्ट लेक्चर के अंदर, उसका भी हम यहाँ पे यूज करेंगे।
ठीक है, तो ये सब इसका बेसिक है। तो हमने यहाँ पे के लिया है कि थर्मल कंडक्टिविटी है। थर्मल कंडक्टिविटी का जो रिलेशन है वो हम ऑलरेडी पहले वाले लेक्चर्स में निकाल चुके हैं। उसके बाद इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी का भी जो मैथमेटिकल रिलेशन है वो हम निकाल चुके हैं। तो मैं एक बार यहाँ पे इनका मैथमेटिकल रिजल्ट लिख देता हूँ, उसके बाद इस लॉ को Wiedemann Franz law के बारे में पढ़ते हैं। ठीक है, तो के की जो वैल्यू आई थी, के क्या है यहाँ पे थर्मल कंडक्टिविटी, ये आई थी अपने पास pi square by three K B square T, K B Boltzmann constant है, टी टेम्परेचर है, एम यहाँ पे मास है और ये यहाँ पे टो है जिसको हमने रिलैक्सेशन टाइम बोला है। उसके बाद जो सिग्मा है इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी की वैल्यू हमने निकाली थी, ये लास्ट लेक्चर में ही किया था, पाई बाय थ्री, एक सेकेंड ये नहीं थी, ये आएगी N E square tau by M, ये हमने इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी की वैल्यू निकाली थी। ठीक है, तो अब यहाँ पे Wiedemann Franz law क्या बोलता है अपने को, ये कहता है अगर मैं यहाँ पे थर्मल कंडक्टिविटी और इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी इन दोनों की रेशो ले लूँ, तो सबसे पहले हम यहाँ पे इनकी रेशो ही ले लेते हैं। तो हमने ये लिखा यहाँ पे के और ये लिखा हमने यहाँ पे सिग्मा, इन दोनों की हमने जब रेशो ली तो ये डायरेक्टली इन दोनों की रेशो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी किसके, टेम्परेचर के। ऐसा वाइडमैन और फ्रेंच ने फर्स्ट टाइम ऑब्जर्व किया। अब अगर मैं यहाँ पे अगर इसका मैं फिजिकल सिग्निफिकेंस देखना चाहूँ, ये लॉ अपने को क्या बोलता है, तो इस पे भी थोड़ा सा बात कर लेते हैं एक बार। आ, यहाँ पे जब अगर मैं ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रिप्लेस करूँगा तो यहाँ पे कांस्टेंट आएगा, कांस्टेंट क्या आएगा, K by sigma equal to L. हमने यहाँ पे एक प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट लिया है और टी ये एज it is लिख दिया। अब ये एल क्या है, एल है यहाँ पे लोरेंज नंबर। ठीक है, हाँ बेसिकली एल नोट से हम इसको डिनोट करते हैं। अब थोड़ा सा इसका जो फिजिकल सिग्निफिकेंस है उसके ऊपर बात करते हैं और बाद में ये के की और सिग्मा की वैल्यू पुट करके यहाँ पे फिर इसको सोल्व करने की कोशिश करते हैं। तो इसका जो फिजिकल सिग्निफिकेंस है इसको बोल दिया इक्वेशन नंबर वन, ये अपने को कहती है अगर मैं यहाँ पे टेम्परेचर इंक्रीज करना स्टार्ट कर दूँ तो जो थर्मल कंडक्टिविटी की जो वैल्यू है वो क्या इंक्रीज होना स्टार्ट हो जाएगी। और जब मैं टेम्परेचर इंक्रीज करूँगा तो जो थर्मल कंडक्टिविटी है ओनली ऑन वो इंक्रीज रहे, इंक्रीज होगी, जो इलेक्ट्रिकल कंट्री, हाँ, इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी का जो कंट्रीब्यूशन है वो सेम रहेगा, ना तो वो इंक्रीज होगा ना वो डिक्रीज होगा। और हाँ, इसको थोड़ा और ज़्यादा सिंप्लीफाइड वर्ड में बताने की कोशिश करते हैं। मान लिया अपने पास ये कोई एक मेटल है और इस मेटल में हाँ, करंट, हाँ, मतलब इस मेटल को हमने हीट कर दिया और हीट जब हमने किया तो इसमें मान लिया इसमें करंट का फ्लो भी हो रहा है और इसमें हीट का फ्लो भी हो रहा है। तो जैसे जैसे मैं इस मेटल का टेम्परेचर इंक्रीज करता जाऊंगा तो क्या होगा, यहाँ पे जो हीट का जो फ्लो है थर्मल कंडक्टिविटी है जो इसकी वो इंक्रीज होती जाएगी, पर यहाँ पे जो चार्ज है या फिर चार्ज का जो कंट्रीब्यूशन है या फिर जो चार्ज पार्टिकल है वो इसके अंदर सेम रहेंगे, पर यहाँ पे थर्मल कंडक्टिविटी इंक्रीज होती जाएगी। ठीक है, तो ये इसका फिजिकल मीनिंग होता है कि जब हम टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं, यहाँ से टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे तो जो थर्मल कंडक्टिविटी है वो इंक्रीज होगी, पर जो इलेक्ट्रिकल कंट्रीब्यूट, इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी है उसका कंट्रीब्यूशन इसके अंदर सेम रहेगा। ठीक है, अब नेक्स्ट टास्क अपना यही है कि यहाँ पे हम के की वैल्यू पुट करेंगे, सिग्मा की वैल्यू पुट करेंगे, पुट करने के बाद हम इसको आगे सोल्व करेंगे। ठीक है, तो के की वैल्यू ये हमने यहाँ पे लिख रखी है, सिग्मा की वैल्यू हमने ये लिख रखी है, तो यहाँ पे अब इन दोनों की रेशो ले लेते हैं। तो के की वैल्यू क्या है अपने पास, ये हमने लिखा के बाय सिग्मा। ठीक है, तो के की वैल्यू क्या है, के की वैल्यू है pi square by three K P square T by M और साथ में ये टो जिसको हम रिलैक्सेशन टाइम बोलते हैं। और सिग्मा की वैल्यू क्या है, सिग्मा की वैल्यू एन की, हाँ एन की वैल्यू हम यहाँ पे वन मान लेते हैं, तो ये आ जाएगा E square tau by M. ठीक है, यहाँ से जो टर्म कैंसिल होगी उन टर्म्स को हम कैंसिल कर देते हैं। कैंसिल क्या क्या हो जाएगा, यहाँ से टो से टो कैंसिल हो जाएगा और बस, और कुछ कैंसिल नहीं हो रहा। एक ये जो m है, इस m से ये m भी कैंसिल हो जाएगा, ये m भी कैंसिल हो जाएगा। क्या बच जाएगा यहाँ पे, ये आ जाएगा अपने पास k by sigma equal to ये आएगा पाई स्क्वायर बाय थ्री और ये बचेगा यहाँ से के भी आ जाएगा, के बी स्क्वायर बचेगा, साथ में टी भी बच जाएगा और नीचे क्या बचता है अपने पास, ई स्क्वायर बचता है। ठीक है, तो ये आ जाएगा अपने पास Wiedemann Franz law. ठीक है, अब इसको थोड़ा सा और अगर सिंप्लीफाई करने की कोशिश करें तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे आ, यहाँ से हम क्या देख रहे हैं, ये वाली जो टर्म है, ये वाली जो टर्म है के बी कांस्टेंट है, पाई स्क्वायर कांस्टेंट है, थ्री कांस्टेंट है, ई स्क्वायर कांस्टेंट है, तो यहाँ पे हमें ये जो कंप्लीट कांस्टेंट टर्म है इसको हम क्या लिख देंगे, एल नोट लिख देंगे। और एल नोट क्या है, यहाँ पे लो रेंज नंबर है, तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं K pi sigma L naught T. ठीक है, ये आ जाएगा अपने पास Wiedemann Franz law. और ये जो टॉपिक है वो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, ये तीन, सॉरी सिक्स मार्क्स के अंदर एग्जाम में पूछा जा सकता है। ठीक है, अगर इसमें आपको कोई भी बात समझ नहीं आई है तो आप मैसेज करके या फिर कमेंट करके पूछ सकते हो। अगर आपको ये टॉपिक समझ आया हो तो आप चैनल भी सब्सक्राइब कर सकते हो, साथ ही ये वीडियो अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हो। और एक बात और बताना चाहूँगा, हमने फिजिक्स की बहुत सारी ब्रांच के ऊपर एमएससी लेवल, ठीक है, ओनली ऑन एमएससी लेवल के ऊपर अपलोड कर रखी है, बहुत सारी ब्रांच अपलोड कर रखी है, ठीक है, जिसमें बहुत सारे लेक्चर्स हैं। अगर, तो अगर आप वो सब देखना चाहते हैं तो चैनल की प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। Thank you.